Good morning children. Welcome to the Sun Public School online classes. How are you? I hope you are fit and fine. So today we will read about our English grammar book chapter 6 chapter 5 जो था हमारा सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन्स वो हमने कंप्लीट कर लिया था and today we will read about our English grammar book chapter six हम रीड करने वाले हैं page number twenty three articles articles आप आप सभी को पता है ए एन द आर्टिकल्स होते हैं जिनका यूज़ आप लोगों को एच के जी क्लास से करना सिखाते हैं। आपकी H K G class first class में भी आपने इसका यूज़ पढ़ा भी होगा प्लस किया भी होगा। सो, आज हम इसी टॉपिक को रीड करने वाले हैं। So let start our chapter A N and the A N and the are called articles यानी ए एन और द को आर्टिकल्स हम कहते हैं। We use a before words which begin with a consonant sound we use a हम ए का यूज़ करते हैं बिफोर वर्ड्स उन वर्ड्स से पहले विच बिगिन जो कि शुरू होते हैं विथ ए कॉन्सोनेंट जो कि कॉन्सोनेंट से शुरू होते हैं। For example a bat a rat a boat etcetera अब आप जैसे यहाँ पर देख सकते हो, ये जो बेट का बी है ये एक कॉन्सोनेंट आप सभी को पता है हमारी इंग्लिश अल्फ़ाबेट बुक में टोटल लेटर ट्वेंटी सिक्स होते हैं, जिसमें से फाइव हमारे वोवेल्स होते हैं A E I O U and twenty one हमारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं। यानी ट्वेंटी सिक्स लेटर में से जो फाइव वोवेल निकल जाने के बाद जो हमारे पास लेटर्स बच जाते हैं, वो हमारे ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट होते हैं। तो जिस स्पेलिंग कह लो या जो वर्ड की स्टार्टिंग एक कॉन्सोनेंट से होती है तो हम उसके आगे यूज़ करेंगे ए का। जैसे बी क्या है? कॉन्सोनेंट तो हमने उसके आगे ए का यूज़ किया। आर भी एक कॉन्सोनेंट है, हमने उसके आगे भी ए का यूज़ किया। और बी भी एक कॉन्सोनेंट है तो हमने उसके आगे भी ए का यूज़ किया है। अब we use an before words which begin with a vowel sound. अब हम एन का यूज़ उन वर्ड्स के पहले करते हैं जो कि एन से, जो कि सॉरी जो कि वॉवेल से शुरू होते हैं। Like for example an apple an ant an eagle etcetera a हमारा है वॉवेल आपको स्पेलिंग या वर्ड का फ़र्स्ट लेटर देखना है। जब आप ए और एन का यूज़ आपको दिया जाता है तो आप उस वर्ड के फ़र्स्ट लेटर को देखें। अगर वो कॉन्सोनेंट है तो आप वहाँ पर ए का यूज़ करें, अगर वो वॉवेल है तो आप वहाँ पर एन का यूज़ करें। जैसे यहाँ पर हमारा जो ए है, हमारी एप्पल की स्पेलिंग का फ़र्स्ट लेटर हम यहाँ पर देख रहे हैं जो कि ए है। ए क्या है? यस, ए हमारा एक वॉवेल है, इसलिए हमने यहाँ पर यूज़ किया है एन का। आंट आंट का ए भी वॉवेल है, इसलिए यहाँ पर भी एन का यूज़ किया है। एंड ईगल ईगल का ई भी एक वोवेल है, इसलिए यहाँ पर भी एन का यूज़ किया गया है। Means जो लेटर या जो स्पेलिंग्स की स्टार्टिंग कॉन्सोनेंट से होती है वहाँ तो हम यूज़ करेंगे ए का, और जो लेटर या जो स्पेलिंग एक वॉवेल से स्टार्ट होती है वहाँ हम यूज़ करेंगे An का। We use a and an when we speak of one person, one animal, one place और वन थिंग। हम इनका यूज़ वहीं पर करेंगे जहाँ एक, एक पर्सन, एक एनिमल और एक प्लेस की या एक थिंग की बात की जाती है, यानी सिंगुलर चीज़ों के साथ। For example a car, an orange etcetera. यानी जहाँ पर एक ही चीज़ की बात की जाती है वहाँ पर हम हमारे हम ए और An का यूज़ करते हैं, यानी हम सिंगुलर वर्ड्स के साथ में ही ए और An का यूज़ करेंगे। एक बार मैं और आपको बता दूँ, रिवाइज करवा दूँ कि ए का यूज़ वहाँ किया जाता है जो स्पेलिंग, जो वर्ड एक कॉन्सोनेंट से शुरू होता हो। आप स्पेलिंग के फर्स्ट लेटर को देखें, अगर वो कॉन्सोनेंट है तो आप उसके आगे ए का यूज़ करें, और अगर वह एक वोवेल है तो हम उसके आगे An का यूज़ करेंगे। तो ये हो गया हमारा ए An का यूज़। Then हम हमारे पेज नंबर 24 पर आते हैं। ये फिल इन The blanks है जिसमें आपको ए और An का यूज़ करना है। यहाँ पर फर्स्ट स्पेलिंग है चेयर। अब चेयर का सी आप देखिए, ये क्या है, ये एक कॉन्सोनेंट है या वोवेल है? यस, ये है एक कॉन्सोनेंट। तो हम यहाँ पर किसका यूज़ करेंगे? यस, हम यहाँ यूज़ करेंगे ए का। Then ए, ये है हमारा एरोप्लेन की जो स्पेलिंग, इसका जो फर्स्ट लेटर है ए, ये है हमारा, यस, ये हमारा वॉवेल है, इसलिए हम यहाँ पर ए एन An का यूज़ करेंगे। इसी तरह आपको फर्स्ट लेटर देखते हुए सारे, अ, सारे ब्लैंक्स को ए या An से फिल करना है, ये आपको खुद से करना है। The is used. अब The का यूज़ कहाँ पर होता है, किन चीज़ों के साथ, कौन से वर्ड्स के साथ, कौन से स्पेलिंग्स के साथ The का यूज़ किया जाता है, तो वो हम यहाँ पर रीड करने वाले हैं। फर्स्ट वाला है when we talk about a particular noun. जब हम एक किसी विशेष संज्ञा के बारे में बात करते हैं तो हम वहाँ पर The का यूज़ करते हैं। Like for example the cat was sitting on the chair. जो कैट है वो चेयर पर बैठी है। तो यहाँ पर जो चेयर है वो विशेष संज्ञा है, एक पर्टिकुलर नाउन है, इसलिए हमने उसके आगे The का यूज़ किया। When we talk about the same thing again, यानी हम जब एक ही चीज़ को रिपीट करते हैं, हम जब एक ही चीज़ के बारे में बात करते हैं, उसी चीज़ के बारे में दोबारा बात करते हैं या दोहराते हैं उसी चीज़ को, तो वहाँ पर भी हम The का यूज़ करते हैं। Like for example I have a shirt, यानी हमने यहाँ पर पहले शर्ट को, शर्ट के बारे में बात कर ली है कि I have a shirt, मेरे पास एक शर्ट है। अब हम फिर से उसी के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे The का। शर्ट is blue, जो The shirt is blue, यानी जो मेरे पास जो शर्ट है वो कौन से कलर का है, ब्लू कलर का है। तो हमने सेम, सेम थिंग के ऊपर हमने यहाँ पर बात करी है, दोबारा उसे हमने यूज़ किया है, इसीलिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे The का। Then third वाला है when we talk about things that are only one of kind, यानी जब हम उन चीज़ों के बारे में बात करते हैं जो सिर्फ एक ही हो, जो एक ही होती है, तो हम उसके आगे भी The का यूज़ करते हैं। लाइक सन, सन पूरे वर्ल्ड में एक ही होता है, इसलिए हमने उसके आगे द का यूज़ किया। मून भी एक ही होता है, स्काई भी एक ही होता है, यानी जो चीज़ एक ही होती है उसके आगे भी हम द का यूज़ करते हैं। एंड फोर वाला जो है, before the name of rivers, mountain, famous buildings, holy book, यानी उन चीज़ों का जब हम नेम यूज़ करते हैं जो बहुत फेमस होती है, चाहे वो फेमस नदी हो, चाहे वो फेमस माउंटेन हो, चाहे वो फेमस बिल्डिंग हो, चाहे कोई फेमस होली बुक हो, यानी जो चीज़ बहुत ज़्यादा फेमस होती है तो हम उसके आगे भी द का यूज़ करते हैं। जैसे गंगा फेमस रिवर है तो हमने उसके आगे द का यूज़ करेंगे। हिमालयास, जब भी हिमालयास का नाम आता है तब हम उसके आगे द का यूज़ करेंगे। ताजमहल, ताजमहल का नाम आएगा तब भी हम उसके आगे द का यूज़ करेंगे। एंड बाइबल, और बाइबल का नाम के आगे भी, यानी जो चीज़ फेमस होती है, जरूरी नहीं गंगा, गंगा बहुत सारी नदियाँ हैं जो फेमस है, बहुत सारे माउंटेन है जो फेमस है, बहुत सारे बिल्डिंग्स है जो फेमस है, लाइक ताजमहल, कुतुब मीनार, बहुत सारी चीज़ें जो फेमस है। तो अगर ऐसी फेमस चीज़ों के बारे में जब बात होती है, लाइक रामायण, बुक्स में ले लो, रामायण हुई, महाभारत हुई, तो इन चीज़ों के आगे भी हम द का यूज़ करेंगे। तो हमने ए एन एंड द का यूज़ आज हमने रीड किया। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छा लगा हो, प्लस ये आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा। तो इसका जो एक्टिविटी पार्ट है वो हमारे नेक्स्ट वर्क में कंप्लीट करेंगे, बट ये जो ए वाला पॉइंट मैंने आपको दिया है वो आप इसे कंप्लीट कर सकते हो। So thank you so much, take care.